फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel English secrets में स्वागत है। वीडियो को देखने से पहले लाइक, सब्सक्राइब व कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। आइए आज हम अपनी सेकंड poem The Scholar पढ़ते हैं, जिसे Robert Southey ने कंपोज किया है। स्कॉलर का मतलब होता है विद्वान। आइए सबसे पहले पोएम की बैकग्राउंड में चलते हैं। Robert Southey जो कि किताबें पढ़ने के बहुत शौकीन थे, उनके घर में ही एक लाइब्रेरी थी जिसमें पास्ट ऑथर्स की बुक्स थीं और उनका ज़्यादातर समय उन्हें पढ़ने में ही गुजरता था। और इन किताबों को पढ़ते पढ़ते कभी पास्ट ऑथर्स से इतना डीपली और इंटरनली कनेक्ट हो गए कि उनके विचारों का प्रभाव उन्हें अपने विचारों पर पड़ता हुआ नज़र आने लगा, महसूस होने लगा। और ये प्रभाव इतना बढ़ गया कि वो खुद को भी स्कॉलर एज्यूम करने लगे, मतलब एक विद्वान की तरह मानने लगे। तो ये रही हमारी पोएम की background. Now we come to the very first stanza of the poem. My days among the dead are past. Dead past authors. मेरे दिन मृतक लोगों के साथ गुजरते हैं। अराउंड मी, अपने चारों तरफ। आई बिहोल्ड, मैं देखता हूँ। Look wherever these casual eyes are cast, जहाँ कहीं भी ये अचानक पड़ने वाली दृष्टि जाती है, कैजुअल बाई चांस। क्या देखता हूँ? The mighty minds of old, प्राचीन लेखकों के शक्तिशाली मस्तिष्कों को। मेरे दिन मृतक लोगों के साथ गुजरते हैं। अपने चारों तरफ मैं देखता हूँ, जहाँ कहीं भी मेरी अचानक पड़ने वाली दृष्टि जाती है, प्राचीन लेखकों के शक्तिशाली मस्तिष्कों को। कवि के कहने का मतलब है कि जो किताबें लाइब्रेरी में हैं वो मात्र किताबें नहीं हैं, बल्कि उन प्राचीन लेखकों के शक्तिशाली मस्तिष्क हैं जो उनके विचारों की गहराई को दर्शाते हैं। My never failing friends are they, never failing friends, true faithful, वे मेरे वफादार मित्र हैं। विद दैम, उनके साथ। आई कन्वर्स, I talk, मैं बातचीत करता हूँ। डे बाय डे, दिन प्रतिदिन।
मेरे दिन मृतक लोगों के साथ गुजरते हैं, अपने चारों तरफ़ मैं देखता हूँ जहाँ कहीं भी मेरी अचानक पड़ने वाली दृष्टि जाती है। प्राचीन लेखकों के शक्तिशाली मस्तिष्क को वे मेरे वफादार मित्र रहे हैं और उनके साथ मैं दिन प्रतिदिन बातचीत करता हूँ। बातचीत करता हूँ। उनके कहने का मतलब है कि वो किताबों के माध्यम से उनके विचारों से जुड़ जाते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे वो उनके साथ वार्तालाप कर रहे हैं। Now we come to the second stanza. With them I take delight in weal. उनके साथ delight Anand, pleasure, in weal खुशी, हैप्पीनेस। मैं उनके साथ सुख में आनंद पाता हूँ। And seek relief in woe. Relief, consolation, वो दुख, और दुख में सुकून पाता हूँ, चैन पाता हूँ। And while understand and feel, और जब मैं ये समझता और महसूस करता हूँ, how much to them I owe, जब मैं समझता और महसूस करता हूँ कि मैं उनका कितना अधिक ऋणी रहा हूँ, ओ ऋणी होना, इंडेटेड, कर्जदार होना, कि जब मैं ये सोचता और समझता हूँ कि मैं उनका कितना अधिक ऋणी हूँ, my cheeks have often been bedewed, तो मेरे गाल गीले हो जाते हैं, बिड्यूड आर वेट, गीले हो जाते हैं, विद टीयर्स, आंसुओं से, ऑफ थॉटफुल ग्रेटिट्यूड, विचारशील कृतज्ञता के। तो मेरे गाल विचारशील कृतज्ञता के आँसू से गीले हो जाते हैं। कवि के कहने का तात्पर्य है कि जब वो खुश होते हैं तो वो अपनी खुशी उनके साथ शेयर करते हैं, और जब कभी वो दुख दुखी होते हैं तो दुख में भी उन्हें किताबें पढ़कर ही सुकून और चैन मिलता है। और जब वो इस बात को गहराई से सोचते हैं और महसूस करते हैं कि वह उनका कितना, कितने बड़े कर्जदार हैं, कितने ज़्यादा ऋणी हैं, तो इस विचार से, इस विचार मात्र से ही उनके गाल विचारशील कृतज्ञता के आँसू से गीले हो जाते हैं। मीन्स ये विचार उन्हें इतना भावुक कर देता है कि उनकी आँखों से कृतज्ञता के आँसू झलकने पड़ते हैं।
This is our third stanza. My thoughts are with the dead. मेरे विचार मृतक लोगों के साथ हैं। मतलब कभी समझते हैं कि उन पास्ट ऑथर्स को पढ़ते पढ़ते उनके विचारों में इतना बड़ा परिवर्तन, इतना प्रभाव उनके विचारों का आ गया है कि उन्हें अपने विचार भी उन्हीं के समान नज़र आने लगे हैं। With them I live in long past years, और उनके साथ मैंने पिछले कई सालों को जिया है। मैं उनके पिछले कई सालों से उनके साथ हूँ, मतलब उनका अध्ययन कर रहा हूँ। देर वर्च्यूज लव, वर्च्यूज गुण, उनके गुणों को प्रेम किया है। देर वर्च्यूज लव, उनके गुणों को प्रेम किया है। And their faults condemn, faults weaknesses कमजोरियाँ, कंडेम आलोचना करना, क्रिटिसाइज, और उनके दोषों की आलोचना की है। पार्टेक शेयर हिस्सा लेना, देयर होप्स आशाएँ, फियर्स भय, और उनकी आशा और भय में हिस्सा लिया है। And from their lessons seek and find, और उनके द्वारा पढ़ाए गए पाठों में खोजा है और पाया है, प्राप्त किया है। इंस्ट्रक्शन दिशा निर्देश, गाइडेंस मार्गदर्शन, with an humble mind, humble mind विनम्र मस्तिष्क, विनम्रता, और उनके द्वारा पढ़ाए गए पाठों में खोजा और पाया है दिशा निर्देश को विनम्र मस्तिष्क के द्वारा। कवि के कहने का मतलब है कि जितनी विनम्रता और सरलता से यहाँ उन्होंने इन पास्ट ऑथर्स की बुक्स के माध्यम से जो जीवन में शिक्षा ग्रहण की, वो शायद किसी अन्य स्रोत से वो नहीं प्राप्त कर पाते। कवि का कहना है कि उनके विचार शीघ्र ही मृतक लोगों के विचारों के समान ही होंगे और उनके साथ उन्होंने बहुत लंबे समय को बिताया है, मतलब उनकी किताबों को बहुत लंबे समय तक पढ़ा है, उनके गुणों को प्रेम किया है, उनके दोषों की आलोचना की है और उनकी आशा और भय में हिस्सा लिया है और उनके द्वारा पढ़ाए गए पाठों में खोजा और पाया है एक दिशा निर्देश को विनम्र मस्तिष्क के द्वारा। Now we come to our last concluding stanza. My hopes are with the dead. मेरी आशाएँ मृतक लोगों के साथ हैं।
Anon my place with them will be और शीघ्र ही मेरा स्थान उनके साथ होगा। मतलब कवि को उम्मीद है कि उन्हें भी पास्ट ऑथर्स के समान लोग पढ़ेंगे और पसंद करेंगे। And I with them shall travel on through all futurity और पूरे भविष्य भर मैं उनके साथ यात्रा करूँगा। भविष्य भर यात्रा करने से मतलब कि आने वाली पीढ़ी उन्हें प्रेम देगी, उन्हें सम्मान देगी, बिल्कुल इन पास्ट ऑथर्स के ही तरह से। Yet leaving here a name और यहाँ एक नाम छोड़ जाऊँगा। आई ट्रस्ट आई बिलीव मैं विश्वास करता हूँ। That will not perish in the dust कि वह नाम पेरिश वैनिश गायब होना, वह नाम धूल में नहीं मिटेगा। और मैं विश्वास करता हूँ कि वह नाम धूल में नहीं मिलेगा। कहने का मतलब है कि भविष्य में वो इतनी प्रसिद्धि, इतना नाम प्राप्त करेंगे कि लोग उन्हें अपने दिलों में जीवित रखेंगे और प्रत्येक व्यक्ति के होठों पर उनका नाम होगा और इसी तरह से वो कमिंग जनरेशन के द्वारा पसंद किए जाते रहेंगे। मेरी उम्मीदें, आशाएँ मृतक लोगों के समान साथ हैं। शीघ्र ही मेरा स्थान उनके साथ होगा। कवि के कहने का तात्पर्य है कि उनके विचार भी, उनकी आशाएँ भी पास्ट ऑथर्स के समान होंगी और शीघ्र ही वो उसी लाइन में स्टैंड करेंगे जहाँ पास्ट ऑथर्स कर रहे हैं कवि के समय में। और उनके साथ वो भविष्य में यात्रा करेंगे, मीन्स एक ऐसा सफ़र तय करेंगे जिसमें नाम और प्रसिद्धि उनके साथ साथ चलेंगे। और उन्हें इस बात का भी विश्वास है कि वो जो नाम यहाँ इस दुनिया में छोड़ के जाएँगे वो धूल में मिटने के लिए नहीं होगा, धूल में मिलने के लिए नहीं होगा, बल्कि लोग उनके नाम को अपने दिलों में जीवित रखेंगे, अपने होठों पर सजा के रखेंगे और उन्हें युग युग तक याद करके अमर बना देंगे। और आप देख भी रहे हैं कि उनकी ऐसी उम्मीदें सच भी हुई कि जैसे पास्ट राइटर्स को वो पढ़ा करते थे, आज उनका अध्ययन हम इन कवि का अध्ययन कर रहे हैं। Now we come to the very beginning.
मेरे दिन मृतक लोगों के साथ गुजरते हैं। मैं देखता हूँ अपने चारों तरफ़, जहाँ कहीं भी अचानक पड़ने वाली दृष्टि जाती है, प्राचीन लेखकों के शक्तिशाली मस्तिष्क को। वो मेरे वफादार मित्र रहे हैं और उनके साथ मैं दिन प्रतिदिन बातें करता हूँ। उनके साथ मैं सुख में आनंद प्राप्त करता हूँ और दुख में सुकून और चैन पाता हूँ। और जब मैं ये सोचता और महसूस करता हूँ कि मैं उनका कितना अधिक ऋणी हूँ तो मेरे गाल कृतज्ञता के आंसू से गीले हो जाते हैं। मेरे विचार मृतक लोगों के साथ हैं। उनके साथ मैंने एक लंबा समय बिताया है उनकी किताबों के अध्ययन के माध्यम से। उनके गुणों को प्रेम किया, उनके दोषों की आलोचना की और उनकी आशा और भय में हिस्सा लिया और उनके द्वारा पढ़ाए गए पाठों में खोजा और पाया एक दिशा निर्देश को विनम्र मस्तिष्क के द्वारा। मेरी आशाएँ मृत लोगों के साथ हैं। शीघ्र ही मेरा स्थान उनके साथ होगा और भविष्य भर मैं उनके साथ यात्रा करूँगा। और मुझे विश्वास है कि यहाँ जो मैं नाम छोड़ जाऊँगा, वह धूल। Please like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon for videos notifications. Please like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon for videos notifications.